हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन में ना call forward कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको मैं इस वीडियो में पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको एक कॉलिंग का ऐप, ये वाला कॉलिंग का ऐप ओपन करना है, ठीक है। इस कॉलिंग के ऐप को ओपन करेंगे ना, इसमें आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन होता है, ये थ्री डॉट पे टैप करना है, आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सप्लीमेंट्री सर्विस का, इसे आपको टैप कर लेना है, ठीक है। सॉरी, ये गलती से दूसरा ऑप्शन टैप हो गया, हमें जो है सप्लीमेंट्री सर्विस पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये वाला पेज आएगा, ठीक है। तो इस वाले पेज में ना आपका इस तरीके से है ना ये रिफ्रेश होगा, रिफ्रेश होगा तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर आपका पेज ना शो हो जाएगा रिफ्रेश होके, ठीक है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, दो एक, कभी कभार एक दो मिनट का टाइम लग जाता है पेज को रिफ्रेश होने में, ठीक है। इस तरीके से जब आपका ये पेज आ जाएगा ना, तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलता है call forwarding का, call forwarding पे टैप करना है, ठीक है। आपका ये वाला पेज आएगा call forwarding का। अब इसमें देखिए यहाँ पर आपको ना ऊपर की साइड वॉइस कॉल पे टैप करना है, ठीक है। तो वॉइस कॉल पे आप टैप कीजिए, तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो कॉल का भी सेम वही प्रोसेस होगा जो मैं आपको इस पेज में बताऊंगा वॉइस कॉल में, ठीक है ना। तो वही आ, आ, सारे के सारे प्रोसेस जो है वो वीडियो कॉल में भी शो करेंगे, ठीक है ना। वहां पर भी ऐसा ही अप्लाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पेज को रिफ्रेश होने दीजिए, मैं आपको यहाँ पर अभी बताता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा पेज जो है रिफ्रेश हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर जो है ना चार ऑप्शन है, ठीक है। इन चारों का मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो है ना ऑलवेज फॉरवर्ड, ऑलवेज फॉरवर्ड पे आप टैप कीजिए तो यहाँ पर आपका इस तरीके से पेज आएगा। इसमें देखिए आपका जो है ना यहाँ पे कोई भी नंबर यहाँ पे लिखा हुआ नहीं होता है, तो यहाँ पर आप ना कोई भी एक नंबर आप डाल दीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ऐसे ही रैंडमली कोई भी नंबर नहीं डालना है। यहाँ पर मैं रैंडमली यहाँ पे कोई सा ही नंबर डाल दे रहा हूँ, ठीक है ना। मान लीजिए मैं यहाँ पर जो है ये वाला नंबर डाल देता हूँ इस तरीके से। ये मैंने नंबर एक यहाँ पे एंटर कर दिया, मैं इसे इनेबल कर देता हूँ, आपको इसे इनेबल करना है, ठीक है ना। नंबर डाल के इनेबल करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है ना ये पेज जो है थोड़ा सा रिफ्रेश होगा, थोड़ा टाइम लगा एक दो मिनट का, ठीक है ना। तो देखिए हमारा जो पेज है रिफ्रेश हो चुका है। अब देखिए ऑलवेज फॉरवर्ड पे मैंने एक ये नंबर डाल दिया है, ठीक है ना। अब देखिए इससे होगा क्या कि मेरा जो मेरा जो मोबाइल फ़ोन पे कोई भी अगर पर्सन जो है कॉल करेगा ना मुझे, मेरे नंबर पे अगर कोई भी कॉल करेगा तो वो मेरे को शो नहीं होगा, उसकी जो कॉल है वो फॉरवर्ड हो जाएगी इस वाले नंबर पे, ठीक है ना। इस वाले नंबर पे बेल चली जाएगी। देखिए सेकंड पर्सन मेरे को कोई भी कॉल करेगा, मान लीजिए मेरा फैमिली का कोई मेंबर मुझे फोन करता है मेरे नंबर पर, ठीक है, लेकिन वो कॉल जो है इस नंबर पर फॉरवर्ड हो जाएगी, इस नंबर पर घंटी बजेगी जो ये मैंने नंबर डाला है, ठीक है। आपको समझ में आ गया call forwarding ऐसे काम करती है। ये ऑलवेज फॉरवर्ड पे करेंगे तो हमेशा कोई भी नंबर पे आ, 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 कोई भी पर्सन अगर आपके नंबर पे कॉल करेगा तो इससे आपके फोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल नहीं आएगी, आपकी जो आपके नंबर पे जो भी कोई कॉल करेगा वो इस नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगी, ठीक है, जो नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे, ठीक है। तो ऑलवेज फॉरवर्ड में ये ऐसे काम करता है call forwarding, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जो है ना <clears throat> यहाँ पर जो है आप नीचे देख सकते हैं फॉरवर्ड when busy, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर मान लीजिए ऑलवेज फॉरवर्ड में आपने नंबर नहीं डाला है, अगर आप फॉरवर्ड when busy पे अगर आप नंबर डालते हैं ना, तो इससे क्या होगा, जब भी आप अपने नंबर पे किसी से बात कर रहे हैं कॉलिंग पर, ठीक है, किसी से बात कर रहे हैं, कोई मान लीजिए थर्ड पर्सन आपको जो है आपका फैमिली मेंबर का ही थर्ड पर्सन अगर आपको कोई भी कॉल करता है आपके नंबर पे, तो आपका नंबर जो ना पहले तो बिजी बताएगा या फिर बिजी नहीं बताएगा, ठीक है। तो वो ऑटोमेटिक कॉल जो है वो आपको इस वाले नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगी, जो नंबर आप यहाँ पे बिजी में बिजी की कैटेगरी में डालेंगे, जो नंबर आप डालेंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। और देखिए यहाँ पर देखिए फॉरवर्ड when अनआंसर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फॉरवर्ड when अनआंसर में क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपके नंबर पे किसी ने कॉल किया, ठीक है, आपने उसका एक्सेप्ट नहीं किया, ना ही कोई डिस्कनेक्ट किया, ठीक है, तो इससे क्या होगा, जो आपका जो कॉल है ना वो फॉरवर्ड हो जाएगा आगे, जो नंबर आप यहाँ पे तीसरे कैटेगरी में डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये तीन चीजें समझ में आ गई। और देखिए यहाँ पे अनरीचेबल बताएगा, ठीक है, आपको कोई भी कॉल करेगा ना तो आपका जो नंबर है वो अनरीचेबल बताएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से दोस्तों ये आपका ना call forwarding आप इस तरीके से कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन में, ठीक है ना।